नमस्कार दोस्तों पटना निवासियों के लिए आई है बहुत बड़ी खुशकबरी पटना से दोड़ेगी बुलेट ट्रेन जानिये सफर सिर्फ तीन घंटों में ही होगा तै बिहार के लोगों के लिए खुशकबरी सामने आ रही है बुलेट ट्रेन का सफना देखने वाले बिहारियों का सफना अब पूरा होगा अब बिहार की राजधानी पटना और प्रयाग राज के बीच बुलेट ट्रेन दोड़ेगी जी हाँ, केंद्रिये रेल राज्यमंत्री मनोद सिन्हा ने इस बाड़े में जानकारी साजा करते हुए कहा की सरकार बारा रूटों पर बुलेट ट्रेन दोड़ाने की तैयारी कर रही है इन बारा रूटों का रिपोर्ट जल्धी सौपा जाना है इन 12 रूटों में से एक रूट पतना से प्रयाग राज का भी है 320 किलो मीटर की रफतार से दोरने वाली बुलेट ट्रेन से अब पतना से प्रयाग राज की दूरी सिर्फ 3 घंटों में ही तै की जा सकेगी पटना प्रयाग राज के अलावा देश के अन्य बारा मारगों का भी बुलेट ट्रेन चलाने के लिए सर्वे किया जा रहा है दरसल जापान की मदद से भारत में भी अब बुलेट ट्रेन का सप्टा जल साकार होने वाला है आपको बता दे कि देश की पहली बुलेट ट्रेन मुंबई एहमदाबाद रूट पर चलेगी मुंबई एहमदाबाद रूट की तर्श पर देश के अन्य बारा मारगों पर बुलेट ट्रेन चलाने के लिए सर्वे किया जा रहा है इसी क्रम में नई दिल्ली से वारनसी, वाया, हापुड तक बुलेट ट्रेन की संभावनाओ को खंगाला जा रहा है अगर सब कुछ ठीक रहा तो 720 किलोमीटर की दूरी को महस तीन घंटों में तै की जा सकेगी केंद्रिये रेल मंत्री मनोथ सिन्हा ने बताया कि जल्ध ही विशेशग्यों की टीम भारत सरकार को 12 रूटों की रिपोर्ट सौपेगी उन्होंने यह भी कहा है कि अभी बुलेट ट्रेन का रूट यात्रियों की संख्या दो स्टेशनों के बीच की दूरी शेत्र के आर्थिक स्थिती एवं जमीन की गुनवत्ता का आकलन किया जा रहा है इस संबन्द में श्री सिन्हा ने कहा कि रेल मंत्राले ने देश ऐसे 12 रूटों का चयन किया है जो सबसे तेज एवं व्यस्त गलियारों में माने जाते हैं इस कड़ी में जर्मनी की सर्वे टीम ने मैसूर चिन्नई रेल खंड पर प्रथंचरन की रिपोर्ट बना ली है नई दिल्ली भोपाल, नई दिल्ली मुंबई, पूने मुंबई, हैदराबाद चन्नई, प्रयागराज पतना, बेंगलूरू चन्नई, त्रिवेंद्रम समेथ कई ट्रैकों पर फिजिबिलीटी रिपोर्ट बनाई जा रही है धन्यवाद झाल